जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने प्रिपरेशन में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जैसा कि Jharkhand sahayak Aacharya का अभी रिसेंटली जो एग्जाम हो रही है उसमें आपका जो है पंचायती राज और पंचवर्षीय योजनाओं से जो है फाइव ईयर प्लान से जो है क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो ऐसे में ये टॉपिक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। जो six to eight middle school का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये टॉपिक इक्वली जो है इंपॉर्टेंस रखता है। तो आप लोग अगर इस टॉपिक को जो है क्लियर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये सिलेबस में भी मेंशन्ड है। तो इस टॉपिक को इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे, तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चैनल पर दोस्तों के फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि कोई भी जो है अपडेट आती है सहायक आचार्य के रिगार्डिंग तो आपको मिल पाए। और इस तरह से जो है छोटे-छोटे जो है टॉपिक्स मैं लाता रहता हूँ, ताकि आपको कम समय में जो है वो सारी चीज़ें जो है कवर कवर अप हो सके। तो इसलिए भी आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। तो बने रहिएगा अंत तक। जी हाँ दोस्तों, पंचायती राज व्यवस्था की अगर बात करें तो आपका जो है यहाँ पे लॉर्ड रिपन, देखिए लॉर्ड रिपन वायसराय थे आपका 18 टू 84 के। तो उस समय उन्होंने स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता इन्हें कहा जाता है। तो क्वेश्चन ये पूछ लेगा कि स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता किन्हें कहा जाता है, तो आपका आंसर होगा लॉर्ड रिपन। और ये वायसराय रहे हैं कब से कब तक, 1880 से लेकर 1884 तक रहे हैं। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, लॉर्ड रिपन द्वारा भारत में स्थानीय स्वायत्तशासी संस्थाएं 1882 ईस्वी में सशक्त हो गई थी। तो इन्हीं के जो है रीज़न की वजह से ये हो पाया था। भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष बलवंत राय मेहता थे। तो क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा कि भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो आपका आंसर होना चाहिए बलवंत राय मेहता। बलवंत राय मेहता समिति की प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश के अनुसार जिला एवं ग्राम स्तरों पर त्रिस्तरीय प्रजातंत्रीय संस्थाओं का संगठन जो है गठन होना था। साथ ही साथ राजस्थान में ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक एक पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट है लाइन वाइज, तो इसको आप लोग को फोकस करने की जरूरत है। राजस्थान में अक्टूबर 1959 में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था भारत का, तो आपका आंसर हो जाना चाहिए राजस्थान। और ये कब लागू हुआ ये भी पूछ लेगा, तो आपका अक्टूबर 1959 को हुआ था। इस, इसी वर्ष नवंबर में आंध्र प्रदेश में ने भी जो है इस व्यवस्था को लागू किया था और उसी साल जो है सेकंड आपका स्टेट बना था आपका आंध्र प्रदेश, जो कि इन्होंने नवंबर 1959 को जो है पंचायती राज व्यवस्था लागू हुई थी। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। भारत में पंचायती राज व्यवस्था 2 अक्टूबर 1959 से आरंभ होता है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि भारतीय जो है भारत में पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ कब हुआ, तो आपका 2 अक्टूबर 1959।
1959 को होती है, गांधी जयंती के दिन से ये शुरू की जाती है। जवाहरलाल नेहरू द्वारा 12 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ नागौर में हुआ। तो महत्वपूर्ण पॉइंट है, जवाहरलाल नेहरू द्वारा जो है 12 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ नागौर में उन्होंने किया था। साथ ही साथ प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 1959 में किया गया। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया था, तो आपका आंसर होना चाहिए पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये स्लाइड आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से जो है आपके क्वेश्चन श्योर एंड सर्टन देखने को मिलते ही हैं। बलवंत राय जो है समिति जो है, मेहता समिति जो है, कब ये समिति बनी थी, तो 1956 याद रखिएगा। अशोक मेहता समिति जो है पंचायती राज से रिलेटेड है और ये बनी थी 1977 को बनी थी। डॉक्टर पी बी के राव समिति 1985 के जो है ये बनी थी और डॉक्टर एम एल सिंघवी समिति जो है 1986 में बनी थी। पी के थंगुन समिति जो है 1988 को बनती है। वहीं सादिल अली समिति जो है 1964 को राजस्थान में जो है ये समिति बनती है। और ये सारे समितियां जो है आपके पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन इस तरह पूछ देता है कि निम्नलिखित में से बताइए कौन सी पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित समितियां हैं। तो आपको ये पूछ लेगा एक टाइप का, दूसरा पूछ लेगा कि बलवंत राय मेहता समिति जो है कब बनी थी। इससे इस इस टाइप के क्वेश्चन आपके यहाँ पे फ्रेम हो जाते हैं। कांग्रेस द्वारा स्थापित उच्च स्तरीय समिति का जो है गठन किया गया था 1954 को, इस बात को ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ अनुच्छेद को ध्यान रखिएगा। पंचायती राज व्यवस्था भाग नाइन का जो है, भाग नाइन में इसकी जो है बात की जाती है। और इसकी अगर आर्टिकल की बात करें, आर्टिकल्स की, महत्वपूर्ण आर्टिकल्स की, तो अनुच्छेद जो है टू हंड्रेड फोर्टी थ्री जो है पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित परिभाषा इससे मिलती है। साथ ही साथ जो है अनुच्छेद और टू हंड्रेड फोर्टी थ्री क के तहत ग्राम सभा की बात की जाती है। वहीं अनुच्छेद टू हंड्रेड फोर्टी थ्री ख के तहत ग्राम पंचायतों का गठन की यहाँ पे जो है बात की जाती है। तो ये सारे भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ पंचायती पंचायतों की अवधि का जो है बात किस आर्टिकल में होती है, तो अनुच्छेद जो है दो सौ तैंतालीस यानी फोर हंड्रेड ट्वेंटी थ्री जो है अंग में जो है की जाती है। तो इस बात को भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो पंचायती राज व्यवस्था से ये महत्वपूर्ण फैक्ट है दोस्तों, जो आपको यहाँ पे याद रखनी है। वहीं अगर बात करें नगर पालिका की, तो भाग टेन में नगर पालिका की बात की जाती है, तो इसको भी आप ध्यान दीजिएगा। ये अब फाइव ईयर प्लान को समझते हैं। देख सकते हैं फाइव ईयर प्लान की बात करें तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो आपका आया था वो 1951 टू 56 में आया था और इसका ऑब्जेक्ट था, आपका गोल था इस प्लान को लाने का कि एग्रीकल्चर डेवलपमेंट हो, और इस मॉडल का नाम दिया गया था हॉरड डोमर। हॉरड डोमर मॉडल के पर आधारित था ये फर्स्ट पंचवर्षीय योजना। तो क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है इससे।
पूछ लेगा हॉरल डमर मॉडल जो है किस पंचवर्षीय योजना में आया, तो आपका आंसर होना चाहिए फर्स्ट पंचवर्षीय योजना में आया। फर्स्ट पंचवर्षीय योजना कब आई, तो 1951 टू 56 में आई और उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, तो आपका था एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। वहीं सेकंड पंचवर्षीय योजना आती है आपका 1956 टू 61 में आती है और इसका गोल था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होना और ये मॉडल का नाम था पीसी महालनोबिस मॉडल पर यह आधारित है। तो क्वेश्चन फ्रेम हो जाता है कि पीसी महालनोबिस मॉडल पर कौन सी जो है पंचवर्षीय योजना आती है, तो आपकी सेकंड पंचवर्षीय योजना आती है, याद रखिएगा। और इसका ऑब्जेक्ट था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट। साथ ही साथ थर्ड पंचवर्षीय योजना जो आती है 1961 टू 66 जो है थर्ड पंचवर्षीय योजना होती है, जिसका ऑब्जेक्ट था इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस होना और ये मॉडल का नाम था गाडगिल योजना। ध्यान रखिएगा गाडगिल योजना किस पंचवर्षीय योजना का नाम है, तो बोलिएगा आप थर्ड पंचवर्षीय योजना का नाम है। उसके बाद आता है आपका 1966 टू 69 में आपका आता है प्लांट हॉलीडे रहता है। इसका रीज़न क्या था, क्योंकि इसमें इंडो पाक वॉर चल रहा था, इंडिया और पाकिस्तान का वॉर था, इस वजह से यहाँ पंचवर्षीय योजनाएँ जो है यहाँ पे नहीं हो पाई थी इस टाइम पीरियड में लागू। तो अब फोर्थ पंचवर्षीय योजना आती है जो कि आपका 1969 टू 74 तक चलती है और इसका मेन ऑब्जेक्टिव था growth with stability and self reliance, तो ये इसका मेन ऑब्जेक्ट था। साथ ही साथ फिफ्थ पंचवर्षीय योजना 1954 टू 78 में आती है, जिसमें एम्प्लॉयमेंट, डिफेंस और गार्बिल जो है गरीबी हटाओ का नारा इसी में लगाया गया था। तो क्वेश्चन पूछ लेता है गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में के तहत लगाया गया था, तो आपका फिफ्थ पंचवर्षीय योजना में ये चीज़ें आई थी। और पूछ लेगा कि कब फिफ्थ पंचवर्षीय योजना का टेन्योर क्या था, तो 1974 टू 78। इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। और अगर देखिएगा तो इस तरह से आपका जो है सिक्स्थ पंचवर्षीय योजना आ जाती है। फिर आपका जो है बीच में रोलिंग रोलिंग प्लान आता है 1978 टू नाइन 1990 को। उसके बाद आपका सिक्स्थ पंचवर्षीय योजना 19 और 1980 टू 85 तक जो है ये आती है जो है सिक्स्थ पंचवर्षीय योजना, जिसका ऑब्जेक्ट था economics liberalisation by the eradicating poverty, ये इसका मेन जो है ऑब्जेक्ट था। फिर आता है सेवेंथ में 1985 टू 90 जो है सेवेंथ पंचवर्षीय योजना आती है, जिसमें सेल्फ इकोनॉमी और टेक्नोलॉजी की बात की जाती है और ये ऑब्जेक्ट रखा जाता है। चलिए इस लोग इस जो है सारे पंचवर्षीय योजना को हम लोग जो है ट्रिक से समझते हैं। तो ध्यान रखिएगा आपको ये सारे ध्यान से फोकस से अगर वीडियो को देखते हैं तो सारे लर्न हो जाएगा। बस आपको मोटा मोटा यहाँ पे चीज़ें मैंने यहाँ पे रिकल करा दिया कि क्या चीज़ आपको फोकस करनी है। अब देखिए इसको ट्रिक से कैसे याद रखते हैं। तो इस स्लाइड में देख सकते हैं आप ट्रिक से इसको याद रख सकते हैं। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान्स जो आपका आता है 1951 टू 56 में आता है। इसका ऑब्जेक्ट क्या था ये पूछ लेता है, तो याद रखिएगा सिपकोट, ये आपका जो है यहाँ पे ट्रिक है, याद रखिएगा सिपकोट। एस फॉर आपका social service, I for industries, P for power और सी ओ फॉर कम्युनिकेशन हो जाएगा, फिर टी फॉर ट्रांसपोर्ट हो जाएगा। तो ये मेन ऑब्जेक्ट था आपका फर्स्ट पंचवर्षीय योजना की। सेकंड पंचवर्षीय योजना की बात करें जो आपका 1956 टू 61 में आता है और इसका मेन ऑब्जेक्ट था, देखिए इसका ट्रिक है याद रखने का, मद्रास। तो एम फॉर आपका होगा महालनोबिस मॉडल, सेकंड पंचवर्षीय योजना। फिर आता है ए से atomic energy communication, very very important है दोस्तों, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन फ्रेम होता है, पूछ लेता है एटॉमिक एनर्जी कम्युनिकेशन जो है कमीशन जो है आपका किस पंचवर्षीय योजना में लागू होता है, तो सेकंड ईयर जो है फाइव ईयर प्लान आप बोलिएगा, आंसर दे दीजिएगा। तो ये ध्यान रखिएगा। फिर आता है कि दुर्गापुर स्टील प्लांट जो है किस पंचवर्षीय योजना के तहत बना और टाटा स्टील प्लांट जो है किस पंचवर्षीय योजना के तहत बना, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये सेकंड पंचवर्षीय योजना थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा, M for Mahalanobis model, A for atomic energy commission, D for Durgapur steel plant and Tata industries of fundamental research, R for Rourkela steel company, और फिर जो है रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, और फिर है ए फॉर एग्रीकल्चर हो जाएगा, और S for socialistic pattern of society हो जाएगा। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस तरह से आप इसको ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। थर्ड आपका आ जाता है five year plan. Third five year plan जो है 1961 से सिक्सटी सिक्सटी सिक्स तक चलती है और इसमें ऑब्जेक्ट था आपका सैड, इसको याद रख सकते हैं सैड से, यानी S for self realise reliance, A for agriculture और डी फॉर जो है डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्री, ये आपको याद रखनी है। फिर आता आपका आता है फिफ्थ जो है फाइव ईयर प्लान्स जो आपका नाइनटीन फिफ्टी सेवेंटी फोर से लेकर सेवेंटी नाइन तक जो है ये फिफ्थ जो है फाइव ईयर प्लान आती है और इसका मेन ऑब्जेक्ट था P S T M. P होता है, पी फॉर होता है poverty education, S self reliance और T for twenty point programme और M for minimum need programme. ये मेन ऑब्जेक्ट था फिफ्थ ईयर प्लान का, तो फाइव ईयर्स प्लान का। तो यहाँ पे सिक्स्थ जो है जो है आपका पंचवर्षीय योजना जो आती है वो उसका ईयर टेन्योर रहता है आपका 1980 टू 85 और इसका मेन ऑब्जेक्ट था आपका मेल, मेल वर्ड से याद रख सकते हैं। तो M for management, A for agriculture production, I for industries production और L for local development schemes. तो ये आपका मेन ऑब्जेक्ट था। चलिए नेक्स्ट की ओर जाते हैं जो कि है आपका सेवेंथ फाइव ईयर्स प्लान जो कि आपका 1985 टू 90 के बीच जो है ये आती है और इसका मेन ऑब्जेक्ट था आपका याद रखिएगा E F G H, E F G H यानी ई फॉर आपका होता है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और F for food grain production was doubled होना चाहिए, ये मुख्य उद्देश्य था। जवाहर रोजगार योजना जो है 1989 को आती है, इसी सेवेंथ फाइव ईयर प्लान में आती है और हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ ये मेन ऑब्जेक्ट था आपका सेवेंथ फाइव ईयर प्लान्स का। फिर एट्थ फाइव ईयर प्लान जो आपकी आती है 1992 टू 97 के बीच और इसका जो है मेन ऑब्जेक्ट था एलपीजी यानी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ये मेन मोटो था, तो इसको ध्यान रखिएगा, ये एट्थ फाइव ईयर प्लान में इसका जिक्र है। वही नाइन्थ फाइव ईयर प्लान जो है आपका आता है 1997 टू 2002 के बीच आता है और इसका मेन ऑब्जेक्ट था ई एस पी एन। क्या था? ई एस पी एन था, यानी E for employment for women और एस सीज एंड एस टीज, और फिर एस फॉर आता है seven basic minimum service, P for आता है पंचायती राज इंडस्ट इंस्ट्रक्शंस और प्राइमरी एजुकेशन। ये मेन जो है जो है इसका मोटो रहता है। साथ में आता है N for nutri nutrition security. फिर आपका आता है इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान आता है जो आपका 2007 से 2012 का इसका टेन्योर रहता है और इसका मेन ऑब्जेक्ट रहता है आपका, देखिए इसके आप याद रख सकते हैं टीचर्स से, teachers, T for tele communication, और elect E for electricity, environmental science, A for anaemia से मुक्त होना, और C for clean water, H for healthy education, E for environmental science, R for rapid growth और एस फॉर स्किल डेवलपमेंट। ये मेन जो है ऑब्जेक्ट था आपका इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान का। तो ये था दोस्तों आपका फाइव ईयर प्लान्स और आपका पंचायती राज से संबंधित important facts. I hope so कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.